तुम मानो या ना मानो, पर बात यह सच्ची है। जेम्स बार्टले नामक एक अंग्रेज़ युवक वेल के पेट में चला गया था और पूरी रात वहीं पेट में बिताने के बाद वह ज़िंदा बाहर निकला था। जेम्स इंग्लैंड के एक जहाज़ पर काम करता था। बात उन दिनों की है जब वेल का शिकार करना अपराध नहीं माना जाता था। उन दिनों फॉकलैंड द्वीप समूह वेल के शिकार के लिए बहुत प्रसिद्ध था। उसके दक्षिणी भाग में समुद्र में वेल बहुतायत में होती थी। वहाँ शिकार करना जितना मज़ेदार था, उतना ही खतरनाक भी। पता नहीं कब कौन सी वेल मौत का पैगाम ले आए। सुबह का सुहाना मौसम था। जेम्स अपने जहाज़ के डेक पर खड़ा था और दूरबीन पर आँख लगाए समुद्र में हो रही हलचल को निहार रहा था। अचानक वह किलक उठा। वह रही वेल मछली। वेल वास्तव में मछली नहीं है। मछली पानी में घुली हवा से ज़िंदा रहती है, क्योंकि उसके फेफड़े नहीं होते। इसके ठीक विपरीत वेल फेफड़ों वाला प्राणी है। उसे सांस लेने के लिए पानी के ऊपर आना पड़ता है। सतह पर आकर वेल जब सांस छोड़ती है तो हवा में फुव्वारे जैसा दृश्य उभर आता है। यही फुव्वारा दूर से देखकर शिकारी वेल का पता लगाते हैं और उनका पीछा करते हैं। वेल का पता चलते ही जहाज़ पर से कुछ शिकारी नावें पानी में उतारी गईं। उन्हीं में से एक नाव पर सवार होकर जेम्स वेल के समीप पहुँचा। इतने में अचानक एक घटना घटी। वेल ने पूरी ताकत लगाकर अपने दुम से जेम्स की नाव को ऐसा झटका दिया कि नाव हवा में उछल पड़ी। जेम्स हवा में खिलौने की भांति उछलकर छपाक से समुद्र के गहरे पानी में गिरा। उसने ऊपर आने की चेष्टा तो की, पर असफल रहा। असल में वह वेल के पेट में समा गया था। जेम्स ने अनुभव किया कि उसकी चारों ओर भयानक गुर्राहट सी हो रही थी। उसके चारों ओर डरावना अंधकार घेराया था। वह ऐसी जगह पहुँच गया था जिसकी सतह ऊपर नीचे हिल रही थी। डर के मारे जेम्स ने आँखें मूंद ली। उसने हाथ फैलाकर डरते डरते अपने कैदखाने की दीवारों को छुआ। यूँ लगा मानो दीवारों पर गर्म कीचड़ की मोटी मोटी परतें जमी हुई हों। उसे समझने में देर न लगी कि वह वेल के पेट में उतर गया है। जेम्स काँप उठा। भय के आवेग में उसका एक एक रोम खड़ा हो गया। अब उसे पता चला कि सांस लेने में उसे इतनी दिक्कत क्यों हो रही है। यहाँ की हवा बहुत गर्म थी, जो फेफड़ों में जाते ही उन्हें झुलसा देती थी। सचमुच, यह आश्चर्य की बात थी कि वह समूचा का समूचा वेल के पेट में उतर गया था। आमतौर पर किसी भी वस्तु को निगलने से पहले वेल उसे मुँह से ही दबाकर पीस देती है।
वेल की जीभ तोते की जीभ की भांति मोटी होती है। मुँह में आए शिकार को जीभ पर चढ़ाकर उसे तालू के साथ दबाया जाता है, जिससे प्रायः उसकी जान निकल जाती है। जेम्स जीभ और तालू की चक्की में ना फंसा। यह केवल संयोग की ही बात थी, लेकिन चक्की में फंसा हो या ना फंसा हो, जेम्स पेट में उतर गया था। यहाँ आने के बाद केवल मौत की नींद ही उसे छुटकारा दिला सकती थी। अंदर जो बदबूदार रस भरे थे, उसके कारण तो स्थिति और खराब हो गई थी। इन रसों ने उसे चारों ओर से घेर लिया था। उसे लग रहा था कि वह कीचड़ में धंसता जा रहा है। कई घंटों तक वह चुपचाप पड़ा रहा। उसके मन में मौत का भय समा गया था। जान बचाने की कोई उम्मीद उसे थी ही नहीं। रह रहकर वह कांप उठता। वह ज़ोर से चीखता, लेकिन वहाँ कौन था जो उसकी आवाज़ सुनता? वह मानसिक संतुलन खो बैठा और आवेश में आकर वेल के पेट की दीवारों पर मुक्के मारने लगा। चारों ओर गंदा कीचड़ फैला हुआ था, जो उसकी लातों से इधर उधर छिटकने लगा। जेम्स ने भेड़िए की भांति वेल के पेट की दीवारों को काट खाया। उसके मन में आशा की बहुत फीकी किरण पैदा हुई कि शायद वेल को डकार आए और डकार की वायु के साथ वह खुद भी बाहर निकल जाए। जेम्स तब तक चिल्लाता रहा जब तक कि उसका गला नहीं बैठ गया। फिर वह निढाल होकर कीचड़ में गिर पड़ा और कराहने लगा। अंततः वह बेहोश हो गया। इस बीच अन्य शिकारी नावों पर सवार लोगों ने वेल को घेर कर उसे हारपून से मार डाला था। रस्सियों के सहारे वेल को खींचकर जहाज़ पर ले आया गया था। कुछ देर बाद उन लोगों को वेल के पेट के अंदर कोई चीज़ हिलती डुलती मालूम पड़ी। लोगों ने समझा कि भीतर कोई मछली है। कई बार तो लंबी लंबी शार्क मछलियाँ तक वेल के पेट से निकल आती हैं। उत्सुकता से तुरंत उन्होंने वेल के पेट को चीरा। अरे, ये क्या? अंदर से आदमी निकला? जेम्स बार्टले? जेम्स बेहोश था और दोहरा हो गया था। उसके हाथ, चेहरे तथा गले पर वेल के पेट के रसों के कारण मोटी मोटी सिलवटें पड़ गई थी। यद्यपि वह ज़िंदा था, किंतु उसका शरीर बहुत ही कुरूप हो गया था। बड़ी सावधानी से जेम्स को बाहर निकाला गया। उसके शरीर का अधिकतर भाग सफ़ेद और सख्त हो गया था। एक ही रात में वह बूढ़ा हो गया था। उसकी सांस इतनी धीमी चल रही थी कि कई बार लगता था सांस चल ही नहीं रही है। लोगों ने बड़ी बड़ी बाल्टियों से जेम्स के शरीर पर समुद्र का खारा पानी उलीचा। जेम्स ने आँखें खोली, लेकिन होश में आते ही वह डर गया और कर्राने लगा। अविलंब ही उसे जहाज़ के कैबिन में ले जाया गया, जहाँ उसे कंबलों के ढेर में लिपटा कर रखा गया। फिर से जेम्स होश में आया तो जानवरों की भांति व्यवहार करने लगा।
वह रुक रुक कर न जाने क्या क्या बकता था और एक अमानवीय भय उसके चेहरे पर उभर आता था। छोटी सी आवाज़ सुनते ही वह डर जाता था। पूरे दो सप्ताह तक यही हाल रहा। उसके बाद धीरे धीरे जेम्स की स्थिति सामान्य होती गई। तीसरा सप्ताह बीतते बीतते वह इतना स्वस्थ हो गया था कि अपने उस खौफनाक अनुभव को बयान भी करने लगा था। जहाज़ जब इंग्लैंड लौटा तो जेम्स को लंदन के अस्पताल में भर्ती कर दिया गया। वहाँ उसकी चमड़ी की बदसूरती दूर करने की भरपूर चेष्टा की गई, लेकिन सफलता न मिली। जो भी हो, जेम्स भाग्यवान था कि वह मौत के मुँह से ज़िंदा बचकर निकल आया था। अब वह सामान्य जीवन व्यतीत कर रहा था।